कैप्टन पांड्या और कैप्टन cummins दोनों ही के लिए ipl 2024 का उनका पहला मैच ज्यादा मेमोरेबल रहा नहीं, क्योंकि दोनों ही अपना मुकाबला हार गए। जहां hardikpandya को हार मिली उन्हीं के पुराने टीम गुजरात टाइटंस से, तो वहीं pat cummins को हार मिली उनके पुराने टीम कोलकाता नाइट राइडर्स से। लेकिन अब ये दोनों होंगे आमने सामने। हेलो गाइस, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मयंक और आज हम आपके लिए करेंगे ipl 2024 के मैच नंबर 8 का प्रीव्यू, जहां पर Sunrisers Hyderabad और Mumbai Indians होंगे आमने सामने। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। तो भैया हेड टू हेड रिकॉर्ड में Mumbai Indians को ऐसा कह तो सकते हैं कि परेशान किया है Sunrisers Hyderabad ने, लेकिन Mumbai Indians तो Mumbai Indians है, उनका काम है डोमिनेट करना। तो थोड़ा सा डोमिनेटिंग रिकॉर्ड जो है Mumbai Indians का ही है। दोनों ही टीम्स के बीच में 21 मैचेस खेले गए हैं, जहां Mumbai Indians ने 12 मैचेस में जीत हासिल की है, तो वहीं Sunrisers Hyderabad ने 9 मैचेस जीते हैं। अगर पिछले सीजन के बारे में बात करें तो दोनों ही टीम्स के बीच 2 मैचेस हुए थे, जहां Mumbai Indians ने दोनों मैचेस जीते थे। एक मैच उन्होंने 14 रनों से जीता था तो एक मैच 8 विकेट से जीता था। अब नजर डालते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट पर। यह मैच खेला जाएगा हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में, जहां पर Sunrisers Hyderabad मोस्टली अपने होम मैचेस खेलती है। यहां की पिच बहुत ही ज्यादा स्पिन फ्रेंडली है और बैटर्स को बहुत ज्यादा मुश्किल होती है यहां पर रन्स बनाने में। तो टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना यहां पर सही निर्णय हो सकता है। और इस आईपीएल में हैदराबाद में पहला मैच खेला जाएगा, तो अभी पूरी तरह से बता नहीं सकते कि भाई टॉस जीतकर क्या करो, लेकिन हाँ, हाल ही में हुए इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के पहले टेस्ट में हमने देखा था कि यहां पर बॉल पहले ही दिन से स्पिन होना स्टार्ट हो गई थी, तो उम्मीद तो यही की जा सकती है कि यहां स्पिनर्स काफी विकेट निकालेंगे। तो चलिए अब बारी आ गई है दोनों ही टीम्स के प्रेडिक्टेड 11 को डिस्कस करने की। तो सबसे पहले आपको बताते हैं होम टीम Sunrisers Hyderabad के playing 11 के बारे में। तो वहां पर मयंक अग्रवाल और अभिषेक शर्मा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद नंबर 3 पर राहुल त्रिपाठी, फिर Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Marco Jansen, Pat Cummins जो कि कप्तान भी हैं, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे। तो ये हो सकती है Sunrisers Hyderabad की playing 11। और इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आपको नजर आ सकते हैं टी नटराजन, जिन्होंने पिछले मैच में बहुत अच्छी गेंदबाजी भी की थी। अब नजर घुमाते हैं Mumbai Indians की playing 11 पर। तो Mumbai Indians की playing 11 मुझे लगता है पिछले मैच से सिमिलर हो सकती है, जहां पर rohit sharma और ईशान किशन ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद Naman Dhir, Tilak Varma, Dewald Brevis, Tim David, hardik pandya जो कि कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, जेराल्ड कोएट्जे, शम्स मुलानी, पीयूष चावला और जसप्रीत बुमराह। और इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आपको नजर आ सकते हैं लूक वुड जो कि एक फास्ट बॉलर है। तो ये हमने आपके लिए किया आईपीएल के मैच नंबर 8 का प्रीव्यू, जहां Mumbai Indians और Sunrisers Hyderabad भिड़ेंगे।
तो अगर आपकी भी कोई प्रेडिक्टेड 11 या प्रेडिक्शंस हैं तो कमेंट्स आपके लिए खुले हैं, बिल्कुल कमेंट्स में हमें जरूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही क्रिकेट से जुड़ी अपडेट्स और आईपीएल से जुड़े खबर लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।